हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं? I hope सभी मस्त हैं, मुझे मालूम है। दोस्तों, कल के वीडियो में मैंने आप लोगों को एक शब्द sikhaya था, कोसम, क्या लिए या के लिए। इसी शब्द को लेकर आज मैं आप लोगों को किस प्रकार से हम अपनी telugu bhasha में इन शब्दों का उच्चारण करते हैं और बातें करते हैं, वही चीज आपको मैं सिखाऊंगा दोस्तों। दोस्तों, आज का वीडियो पर इंटरेस्टिंग होने वाला है, बहुत ही आसान है और the best है दोस्तों। मैं चाहता हूं इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा और आपको कैसे लगा मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। तो चलिए दोस्तों, अपने वीडियो को शुरू करते हैं। मैं तेरे लिए लाया हूं या मैं तुम्हारे लिए लाया हूं। నేను నీకోసం తీసుకొచ్చాను. నేను నీకోసం తీసుకొచ్చాను. मैं तेरे लिए या तुम्हारे लिए लाया हूं. నేను నీకోసం తీసుకొచ్చాను. मैं నేను तेरे लिए या तुम्हारे लिए నీకోసం लाया हूं తీసుకొచ్చాను తీసుకొచ్చాను. నేను నీకోసం తీసుకొచ్చాను. दोस्तों, यही वाक्य अगर हम अपने से कोई बड़े होंगे तो हम क्या बोलेंगे? हम बोलेंगे मैं आपके लिए लाया हूं. मैं आपके लिए लाया हूं. నేను మీకోసం తీసుకొచ్చాను. నేను మీకోసం తీసుకొచ్చాను. मैं నేను आपके लिए మీకోసం लाया हूं తీసుకొచ్చాను. నేను మీకోసం తీసుకొచ్చాను తీసుకొచ్చాను. मैं आप सबके लिए लाया हूं. मैं आप सबके लिए लाया हूं. నేను మీ అందరి కోసం తీసుకొచ్చాను. నేను మీ అందరి కోసం అందరి కోసం తీసుకువచ్చాను. मैं आप सबके लिए लाया हूं. నేను మీ అందరి కోసం తీసుకొచ్చాను. मैं నేను आप सबके लिए మీ అందరి కోసం आप सबके लिए మీ అందరి కోసం लाया हूं తీసుకొచ్చాను. मैं आप सबके लिए लाया हूं. मैं आपके लिए खरीद कर लाया हूं. मैं आपके लिए खरीद कर लाया हूं. నేను మీకోసం కొని తెచ్చాను. నేను మీకోసం కొని తెచ్చాను. मैं నేను आपके लिए మీకోసం खरीद कर కొని लाया हूं తీసుకొచ్చాను. मैं आपके लिए खरीद कर layaa हूँ. నేను మీకోసం కొని తెచ్చాను. आप मेरे लिए क्या लाए हैं? आप मेरे लिए क्या लाए हैं? आप मेरे लिए क्या लाए हैं? మీరు నా కోసం ఏమి తెచ్చారు? మీరు నా కోసం ఏమి తెచ్చారు? आप మీరు నా కోసం मेरे लिए क्या ఏమి लाए हैं తెచ్చారు. आप मेरे लिए क्या लाए हैं? मैं आपके लिए कुछ नहीं लाया हूँ. मैं आपके लिए कुछ नहीं लाया हूँ. నేను మీకోసం ఏమీ తీసుకురాలేదు. నేను మీకోసం ఏమీ తీసుకురాలేదు. मैं आपके लिए कुछ नहीं लाया हूँ. నేను मैं आपके लिए మీకోసం ఏమీ कुछ भी नहीं लाया हूँ తీసుకురాలేదు. आप मेरे लिए रुकिए. आप मेरे लिए रुकिए. మీరు నా కోసం ఆగండి. మీరు నా కోసం ఆగండి. आप మీరు मेरे लिए నా కోసం ఆగండి रुकिए మీరు నా కోసం ఆగండి. मैं आपके लिए बिल्कुल नहीं रुकूंगा. मैं आपके लिए बिल्कुल नहीं रुकूंगा. నేను మీకోసం అస్సలు ఆగను. నేను మీకోసం అస్సలు ఆగను. मैं నేను आपके लिए మీకోసం బిల్కుల్ అస్సలు नहीं रुकूंगा ఆగను. నేను మీకోసం అస్సలు ఆగను. दोस्तों जो सेंटेंस रहता है ना दोस्तों, जिस प्रकार से हम हिंदी में अपनी भावनाओं को प्रकट करते हैं ना, वैसे ही भावनाएं हम तेलुगु में भी वैसे प्रकट करते हैं दोस्तों, कुछ अलग नहीं होता है। लेकिन हमें जो शब्द हम उच्चारण करने जा रहे हैं, जो शब्द हम बोलने जा रहे हैं, उसका जो प्रोनाउंसिएशन है, जो उच्चारण है, वो सटीक होना चाहिए। तुम मोहन के लिए खाना ले जाओ. तुम मोहन के लिए खाना ले जाओ. నువ్వు మోహన్ కోసం భోజనం తీసుకుని వెళ్ళు. నువ్వు మోహన్ కోసం భోజనం తీసుకుని వెళ్ళు. తుమ్ నువ్వు, మోహన్ కే లియే మోహన్ కోసం, భోజనం భోజన్, లేకర్ జాओ తీసుకుని వెళ్ళు.
दोस्तों मैंने यहाँ मोहन का जो शब्द है उदाहरण के लिए लिया है दोस्तों, उसके स्थान पर आप तమ్ముడు కోసం बोल सकते हैं, చెల్లి కోసం बोल सकते हैं, అక్క కోసం बोल सकते हैं, అన్నయ్య కోసం बोल सकते हैं, పిన్ని కోసం, బాబాయ్ గారి కోసం, నాన్నగారు, అమ్మగారు, మామగారు, जो भी शब्द है दोस्तों वहां पे आप डाल सकते हैं। मतलब आप जो वस्तु किसी के लेके जा रहे हैं वहां पे वो नाम रहना जरूरी है। जैसे मैंने यहाँ पे कहा तुम मोहन के लिए भोजन ले जाओ, इसका अर्थ हुआ నువ్వు మోహన్ కోసం భోజనం తీసుకుని వెళ్ళు। मैं दीदी के लिए गुलाब जामुन लेकर जाऊंगा। मैं दीदी के लिए गुलाब जामुन लेकर जाऊंगा। నేను అక్క కోసం గులాబ్ జామున్ తీసుకుని వెళతాను. నేను అక్క కోసం గులాబ్ జామున్ తీసుకుని వెళతాను. दोस्तों मैंने यहाँ पे अक्का बोल के जो दीदी का नाम जो लिया है, वहां पे आप जिसके लिए आप जो मिठाई लेने मतलब देने जा रहे हो या लेने जा रहे हो, वहां पे वो शब्द आप वहां पे डाल सकते हैं। मैं నేను दीदी के लिए అక్క కోసం गुलाब जामुन गुलाब जामुन लेकर जाऊंगा తీసుకుని వెళతాను. నేను అక్క కోసం గులాబ్ జామున్ తీసుకుని వెళతాను. दोस्तों मैंने प्लेलिस्ट में इतनी अच्छे अच्छे वीडियोस बनाए हैं ना, आप हर वीडियोस को निकालिएगा, प्लेलिस्ट को पूरा शुरू से लास्ट तक देखिएगा दोस्तों, तभी आप बहुत जल्दी सीख पाएंगे और अच्छी तरह से जान पाएंगे। दोस्तों मैं चाहता हूं कि मैंने जितने सारे प्लेलिस्ट बनाए हैं उसमें बेसिक से भी हैं दोस्तों, शुरुआत शुरुआत मैंने जो सिखाए हैं उसको आप अच्छी तरह सीखेगा दोस्तों, जिससे आप बहुत जल्दी तेलुगु में बात करने लग जाएंगे और बहुत जल्दी तेलुगू सीख जाएंगे। तुम मेरे लिए क्या करोगे? तुम मेरे लिए क्या करोगे? నువ్వు నా కోసం ఏం చేస్తావు యా ఏమి చేస్తావు యా ఏమి చేస్తావు? నువ్వు నా కోసం ఏం చేస్తావు? तुम मेरे लिए क्या करोगे? मैं तुम्हारे लिए सब करूंगा। मैं तुम्हारे लिए सब करूंगा. నేను నీ కోసం అన్నీ చేస్తాను. నేను నీ కోసం అన్నీ చేస్తాను. मैं నేను तुम्हारे लिए నీ కోసం సబ్ కరుంగా అన్నీ చేస్తాను. నేను నీ కోసం అన్నీ చేస్తాను. मेरे आप मेरे लिए कुछ नहीं कर सकते. आप मेरे लिए कुछ नहीं कर सकते. మీరు నా కోసం ఏమీ చెయ్యలేరు. మీరు నా కోసం ఏమీ చెయ్యలేరు. आप मेरे लिए कुछ नहीं कर सकते. మీరు నా కోసం ఏమీ చెయ్యలేరు. ఏమీ చెయ్యలేరు. आप मेरे लिए कुछ नहीं कर सकते. आप మీరు मेरे लिए, ना कोसम, एमी कुछ भी, चेय्यलेरु कर नहीं सकते या नहीं कर सकते, आप मेरे लिए कुछ नहीं कर सकते। दोस्तों मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, उसमें इतने अच्छे और अमेजिंग वीडियोस है ना, आप हर वीडियो को ध्यान से देखिएगा और सीखने का प्रयास कीजिएगा दोस्तों, क्योंकि मैंने लिंक तो दे ही रखा है, आपको बस ऑन करना है, निकालना है और प्लेलिस्ट हो जो भी हो, हर एक वीडियो को शुरू से लेके अंत तक पूरा देखना है दोस्तों। तो ठीक है दोस्तों, अभी मुझे आप लोगों से विदा लेने का समय हो चुका है। अगर आपको लगता है कि आज के वीडियो से आपने कुछ सीखा है तो मुझे जरूर कमेंट में बताइएगा कि आपको कैसा लगा। तो ठीक है दोस्तों, अभी मैं आप लोगों से विदा लेने का समय हो चुका है। नमस्कार।